Hello student, you are the most welcome in the JEE CLASSES Meerut. My name is Govind Saini. Student, जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि हमारा B.Tech 3rd Sem का सब्जेक्ट है Thermodynamics, जिसकी हम क्लास चल रही है, और हमारी जो यूनिट सेकंड जो है, जिसका आज हमारा टॉपिक है work and heat transformation for the various process. ठीक है, तो कहने का मतलब है कि Thermodynamics में हमारे जो जो प्रोसेस हैं उन प्रोसेस के अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे कि अपनी हीट का और मास का ट्रांसफॉर्मेशन की स्टडी करेंगे। तो स्टूडेंट, मैं आपको पहले बता दूं कि हमारा जो फंडामेंटल ऑफ Thermodynamics मैंने कॉन्सेप्ट के बारे में बताया था यूनिट फर्स्ट में कि हमारे सिस्टम प्रोसेस वगैरह क्या होते हैं, तो सारा वो ही सब बेस अब हमारा स्टार्ट होने वाला है, क्योंकि हमारे न्यूमेरिकल्स में, हमारे डेरिवेशंस में, तो वो सारे जो टॉपिक्स थे, वो सारे जो प्रोसेस थे, वो हमारे यूज होने वाले हैं। ठीक है, तो हमारा जो टॉपिक है वो है work and heat transfer for various process. तो मैं बात करूं प्रोसेस की कि हमारे जो प्रोसेस थे कौन-कौन से, तो पहले मैंने आपको बताया था कि आइसोबारिक प्रोसेस क्या होता है, आइसोकोरिक प्रोसेस क्या होता है, आइसो थर्मल प्रोसेस क्या होता है, एडियाबैटिक प्रोसेस क्या होता है, आइसोलेटेड प्रोसेस क्या होता है, और मेरा पॉलीट्रोपिक प्रोसेस क्या होता है। तो ये जितने भी प्रोसेस थे इन सब के ऊपर डिस्कस करेंगे कि हम कैसे हीट को मतलब ट्रांसमिट करते हैं, अपना वर्क का कैसे ट्रांसमिट करते हैं, उनकी वैल्यू को फाइंड आउट करेंगे। ठीक है, चलो बढ़ते हैं अपनी क्लास की तरफ कि हम पहले डिस्कस करते हैं, पहले डिस्कस करते हैं heat and work, heat at work transfer, heat and work transfer for isobaric process, for isobaric process. ठीक है, फॉर आइसोबारिक प्रोसेस। ठीक है, इसमें डिस्कस करते हैं कि हम कैसे अपने अपनी स्टडी का हीट करेंगे, मतलब आइसोबारिक प्रोसेस में। तो पहले मैं आपको बता दूं कि आइसोबारिक प्रोसेस होता क्या है, वो मैंने आपको लास्ट क्लास में ही बता दिया था आइसोबारिक प्रोसेस के बारे में कि isobaric process are the process, मतलब इसमें क्या होता है, when we are applied the heat of the gas, ठीक है, एट ए कांस्टेंट प्रेशर। ठीक है, आइसोबारिक प्रेशर में क्या होता है, आइसोबारिक प्रोसेस, आइसोबारिक प्रोसेस में क्या होता है, हमारा जो प्रेशर होता है, हमारा जो प्रेशर होता है क्या होता है स्टूडेंट, कांस्टेंट होता है। क्या होता है, कांस्टेंट होता है। ठीक है, आइसोबारिक प्रेशर, आइसोबारिक जो प्रोसेस होता है उसमें हमारा क्या होता है, प्रे-, जो प्रेशर होता है वो कैसा होता है, कांस्टेंट होता है।
तो इसमें क्या करते हैं कि isobaric process are those process when we are applied to heat in a container of a gas at a constant pressure, then it will be increase the temperature and the volume, that is called the isobaric process. Okay, चलो इसमें पढ़ते हैं आगे की तरफ। अब इसमें हम क्या करेंगे, अपना हीट की इसमें सप्लाई करेंगे। तो आपको पता है कि मान लीजिए कोई भी हमारा अगर वर्क है तो वर्क हमारा क्या होता है, अगर हमारा वर्क है, कोई भी सिस्टम का वर्क है, तो वो कौन कौन सा वर्क होता है, हमारा जो वर्क होता है एट द, हमारा एट द, अ, पीडीवी होता है, ठीक है। और दूसरा हमारा जो वर्क होता है वो क्या होता है, हमारा शाफ्ट का वर्क होता है, किसका, शाफ्ट का वर्क होता है। और दू-, तीसरा जो वर्क होता है वो हमारा electrical का होता है, किसका, electrical का होता है। कहने का मतलब क्या है कि अगर मैं सिस्टम को कोई भी पा-, वर्क दे रहा हूं तो वर्क देने के लिए मुझे क्या पढ़ना पड़ेगा, इलेक्ट्रिसिटी की आवश्यकता पड़ेगी, इलेक्ट्रिसिटी को mechanical में कन्वर्ट करना पड़ेगा और वो mechanical फिर हमको वर्क प्रोड्यूस करेगा जिसमें हमको यूटिलाइज चाहिए। तो यहाँ पे जो हम स्टडी करेंगे केवल किसकी करेंगे, हम पी डब-, पी डी वी की करेंगे। तो यहाँ पे मैं बात करूंगा कि हमारा जो वर्क होगा वो कौन सा यूज करेंगे, यहाँ पर हम P D V work use करेंगे, P D V work use करेंगे, ठीक है। सो स्टूडेंट मैं आपको बता दूं, हमारा जो first law of the Thermodynamics था उसके according we know that, we know that, we know that by first law of the thermodynamic, first law of Thermodynamics, क्या जानते हैं फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics से कि हमारी जो हीट होती है, हमारी जो हीट होती है वो इक्वल किसके होती है, हमारी इंटरनल एनर्जी के और हमारा क्या, हमारा वर्क के, ठीक है। जो हमारी हीट होती है वो इक्वल होते हैं किसके, इंटरनल एनर्जी के और हमारे किसके इक्वल होते हैं, वर्क के इक्वल होते हैं, ठीक है। दोनों का समेशन इक्वल्स टू हीट कहलाता है। तो मैंने आपको बताया था कि मान लीजिए कोई भी एक हमारा सिस्टम है, अगर मैं इस सिस्टम को हीट दे रहा हूं तो वो हीट कहां कहां निकलती है, एक तो उसका इसमें जो हीट होती है वो उसकी एक इंटरनल एनर्जी में कन्वर्ट होती है और दूसरी हीट जो होती है वो हमारे वर्क में कन्वर्ट हो जाती है। तो कोई भी सिस्टम है, कोई भी सिस्टम को हम वर्क दे, मतलब हीट दे रहे हैं तो हीट कहां पे डिवाइड हो जाती है, कुछ तो हीट हमारी इंटरनल एनर्जी में चली जाती है, जो हमारे सिस्टम की इंटरनल एनर्जी होती है वो अपने उस हीट को थोड़ा एब्जॉर्ब कर लेता है और हमारा फिर बाकी की जो हीट होती है वर्क में कन्वर्ट हो जाती है। तो ये हमारा किसमें था कि हमारा जो first law of the Thermodynamics था, ये इसकी इक्वेशन होती है जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, ठीक है। तो ये इक्वेशन आगे बहुत काम आने वाली है, इसको अच्छे से आपको याद रखना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ बात करता हूं वर्क डन की कि यहाँ पे वर्क डन कैसे निकालेंगे, ठीक है। मैं बात करता हूं किसकी, वर्क डन की। तो यहाँ पे मैं बात करूं किसकी, वर्क डन की, तो वर्क डन हमारा बराबर क्या होगा, P इंटू डी वी। यहाँ पे हम वर्क लेंगे, प्रोसेस एक से दो लेता है, प्रोसेस एक से दो। तो इसका मैं एक डायग्राम बना देता हूं, चलो आगे इसको आगे पेज पे कर लेते हैं, यहाँ नहीं आने वाला ये। यहाँ पे मान लीजिए इसका हम एक पीवी डायग्राम बना लेते हैं, पीवी डायग्राम, ठीक है, पीवी डायग्राम हम बना लेते हैं। मान लीजिए कोई भी प्रोसेस है, वन से टू ये फॉलो कर रहा है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इसका वर्क डन निकालेंगे तो हमारा वर्क डन क्या होगा, ठीक है, हमारा वर्क डन क्या होगा तो उसके बारे में पढ़ेंगे। तो वर्क डन के बारे में पढ़ेंगे, वर्क डन क्या होगा, तो वर्क डन हमारा क्या होगा, प्रोसेस एक से दो P into D V, P into D V, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, P is the constant, P is the constant और one into D V, one into D V, ठीक है, वन इंटू डी वी। तो यहाँ पे क्या होगा हमारा, तो यहाँ पे क्या होगा, we to minus के we one process एक से दो हो जाएगा। तो कहने का मतलब क्या है, P, P तो W इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, हम इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो P हमारा क्या है, कांस्टेंट है। तो अभी मैंने आपको बताया था कि जो हमारा आइसोबारिक प्रोसेस होता है जिसमें प्रेशर क्या होता है हमारा कांस्टेंट होता है, तो P हमारा बाहर आ जाएगा और हम यहाँ पे क्या करेंगे, dV का मतलब वन का इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या आ जाएगा, वन इंटू डी वी, आपने पढ़ा होगा तो वन इंटू डी वी क्या हो जाएगा, V हो जाएगा, तो V हो जाएगा, तो V का लिमिट हो जाएगा वन से टू, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, P V two minus के we one, ठीक है, P V two minus के we one हो जाएगा, क्या हो जाएगा, P V two minus के we one. अब आप लोग जानते हैं कि हम क्या जानते हैं कि पी वी बराबर क्या होता है स्टूडेंट, क्योंकि हमारा पी वी बराबर क्या होता है, एन आर टी, पी वी बराबर क्या होता है, एन आर टी होता है। अगर मैं यहाँ पे पी की वैल्यू को फाइंड आउट करूं तो पी की वैल्यू हमारी क्या आ जाएगी, N R T upon V. P की वैल्यू क्या आ जाएगी student, N R T upon V, okay. तो P की वैल्यू क्या आ जाएगी, N R T upon V. तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, जब पी वी है तो पी वी बराबर क्या हो जाएगा, एन आर टी है, तो उस कंडीशन में क्या होगा कि हमारा जो W होगा वो हमारा क्या होगा, जो हमारा W होगा पी वी, तो पी वी बराबर क्या है, एन आर टी है, तो यहाँ पे हो जाएगा एन आर और टी हमारा किसमें हो जाएगा, टी टू माइनस के टी वन में, टी टू माइनस के टी वन में। मान लीजिए इसको इक्वेशन नंबर मैंने मान लिया फर्स्ट, इसको इक्वेशन नंबर मान लिया फर्स्ट, ठीक है। और हम जानते हैं कि क्या जानते हैं, Q बराबर हमारा क्या होता है, इंटरनल एनर्जी, इंटरनल एनर्जी और वर्क डन। इसको इक्वेशन नंबर मान लीजिए सेकंड, इसको इक्वेशन नंबर मान लीजिए सेकंड, ठीक है। अब हमें क्या करना है यहाँ पे, अगर मैं हीट को निकालता हूं कि मेरी हीट क्या होगी, ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हीट को निकालेंगे तो मेरी हीट क्या होगी उसके बारे में देखते हैं। तो Q बराबर हमारा क्या है, Q बराबर इंटरनल एनर्जी प्लस के work done, internal energy plus के वर्क डन। अगर मैं बात करूं हमारी इंटरनल एनर्जी की, तो इंटरनल एनर्जी हमारी क्या होती है, N C V T two minus के T one, N C V T two minus के T one, where C V is the constant, मतलब इस कांस्टेंट वो at the constant volume specific heat, मतलब specific heat at the constant volume, ठीक है, जहां पर सी वी हमारी क्या है, एट the Specific heat at the constant volume. तो ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन को मान लीजिए हमने थर्ड इक्वेशन माननी है, this is the third equation. अब क्या करेंगे, now putting the value of equation first and equation third in equation second, ठीक है। तो फर्स्ट और सेकंड का जो वैल्यू है हम उसको इक्वेशन नंबर सेकंड में रखेंगे। तो इक्वेशन नंबर सेकंड में इसकी वैल्यू को पुट करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, Q इक्वल्स टू हमारा क्या होगा, डेल यू जो निकल के आया वो कितना आया, N C V T two minus के टी वन आया, टी टू माइनस के टी वन आया। और यहाँ पे जो फर्स्ट इक्वेशन से हमारी जो वैल्यू आ रही है प्लस के N R T two minus के टी वन, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करूंगा, तो Q इक्वल्स टू क्या होगा, यहाँ पे, अ, देखो N और N T two minus T one, T two minus T one, यहाँ पे क्या आ जाएगा, कॉमन आ जाएगा, टी टू माइनस के टी वन, ये कॉमन आ जाएगा। अंदर क्या बचेगा मेरा, सी वी प्लस के एन आर, ठीक है। तो अंदर क्या बचा हमारा, सी वी प्लस के एन आर बचा, ठीक है, सी वी प्लस के एन आर बचा। तो यहाँ पे हम इसको लिख सकते हैं कि हमारा जो C V, uh, uh, C V plus N R है, ठीक है, C V plus, sorry N तो हमारा बाहर चला जाएगा ये, तो सी वी प्लस आर बचेगा केवल। अब हमको पता है कि क्या, कि सी आर इक्वल्स टू क्या होता है, R equals to C P minus के सी वी होता है, ठीक है। बाय the, अ, हमारा जो आर होता है वो क्या होता है, सी पी माइनस के सी वी होता है। अगर मैं यहाँ पे सी वी की वैल्यू को निकालूंगा तो सी वी की वैल्यू निकालने के लिए क्या होगा, सी वी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, आर माइनस के सी पी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम किसकी वैल्यू निकालेंगे, तो यहाँ पे जो सी वी की मैं वैल्यू निकालूंगा तो सी वी बराबर क्या हो जाएगा, आर माइनस के सी पी हो जाएगा, ठीक है, आर माइनस के सी पी। या हम क्या करेंगे कि, आ, सी वी को उधर ले गए तो यहाँ पे हमारा क्या आ जाएगा, आर माइनस के सी पी आ जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे क्या होगा, ठीक है, तो यहाँ पे इस वैल्यू को पुट करेंगे, इसकी वैल्यू क्या है, आर बराबर सी पी माइनस सी वी होता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सी वी प्लस के आर, तो सी वी प्लस के आर, ठीक है, तो सी वी हमारा इधर आएगा तो कैसे हो जाएगा, प्लस के हो जाएगा, और हमारा क्या हो जाएगा, सी पी हो जाएगा। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं कि हमारा सी पी बराबर इक्वल्स टू हो जाएगा आर प्लस के सी वी, ठीक है, आर प्लस के सी वी, क्योंकि हमारा R equals to C P minus C V होता है। मैंने क्या करा, सी वी को इधर उठा के लिया तो आर प्लस के सी वी हो गया और इक्वल्स टू किसके हो गया, सी पी के हो गया। तो यहाँ पे इक्वेशन में मैं पुट करूंगा तो Q equals to N CV plus C R किसके बराबर है, सीपी के है, तो N C P T two minus के टी वन, ठीक है। This is the equation of the heat, this is the equation of the heat. तो ये हमारी किसकी इक्वेशन निकल के आई है, हीट की इक्वेशन निकल के आई है। तो कहने का मतलब क्या है कि आगे जो भी न्यूमेरिकल्स वगैरह होंगे, अगर न्यूमेरिकल्स में आपको दिया हुआ है कि हमारा एक कोई आइसो, आइसोबारिक प्रोसेस का एक हमारा न्यूमेरिकल है, उसमें हमारे को फॉर्मूला निकालना है, हीट निकालना है, तो हीट कैसे निकालोगे, वहां पे ये वाला फॉर्मूला पुट कर दो, वहां पे हीट निकल के आ जाएगी। वर्क निकालने के लिए वर्क के लिए फॉर्मूला ये रख दो, यहाँ पे हमारा निकल के आ जाएगा। तो कहने का मतलब क्या है कि हम जो हमारा हीट एंड वर्क का ट्रांसमिशन हो रहा है किसमें, आइसोबारिक प्रोसेस में, for a close system, for a close system, this is the work done and this is the heat, this is the work done and this is the heat. इस तरीके से हम क्या करेंगे, वहां पे अपना हीट एंड वर्क का हमारी जो वैल्यू है वो उसको निकालेंगे। ओके स्टूडेंट, चलो आगे बढ़ते हैं। आगे हम बात करते हैं, दूसरा हमारा प्रोसेस आता है, दूसरा हमारा प्रोसेस है heat and work transfer for isochoric process, isochoric process, ठीक है। अब आपको पता है कि आइसोकोरिक प्रोसेस क्या होता है, ठीक है। तो आइसोकोरिक प्रोसेस की अगर मैं बात करूं कि आइसोकोरिक प्रोसेस होता क्या है, तो एट the isochoric process में हमारा क्या होता है, volume is the constant, volume is the constant, ठीक है, वॉल्यूम इज द कांस्टेंट, ठीक है। तो मैंने आपको पीछे बताया था, and the isochoric process when we are applied to heat in a container of a gas then at the constant volume the pressure and temperature will be increase, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है कि जब हम किसी कंटेनर में गैस को हम क्या करते हैं, उसको हीट अप्लाई करते हैं, तो हीट अप्लाई करने से क्या होगा, उसका मतलब एट ए कांस्टेंट वॉल्यूम पर तो उसका जो हमारा प्रेशर होगा और उसका जो टेम्परेचर होगा वो क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। वो क्या करेगा स्टूडेंट, इंक्रीज करेगा। क्या करेगा, इंक्रीज करेगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात करते हैं किसकी, हीट की। जैसे कि आप लोग जानते हो by the first law of the Thermodynamics, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूं by the first law of Thermodynamics, क्या जानते हैं कि हमारी जो हीट होती है वो इक्वल होती है इंटरनल एनर्जी के और वर्क डन के। किसके, इंटरनल एनर्जी के और किसके होती है, वर्क डन के बराबर होती है। अब यहाँ पे बात करते हैं हम किसकी, कांस्टेंट वॉल्यूम की। किसकी, कांस्टेंट वॉल्यूम की। तो मैं यहाँ पे मैं आपको बात करूं किसकी, वर्क की, ठीक है। तो अगर हमारा कोई भी, अगर मैं इसका एक टीएस डायग्राम बनाता हूं, इसका एक टीएस डायग्राम बनाते हैं, पीवी डायग्राम बनाते हैं, ठीक है, पीवी डायग्राम। तो यहाँ पे क्या होगा, ये, ये इसको मतलब कोई पॉइंट वन मान लीजिए, इसको कोई पॉइंट टू मान लीजिए, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है, यहाँ पे प्रेशर इंक्रीज कर रहा है बट लेकिन जो वॉल्यूम है वो कांस्टेंट है, ठीक है। वॉल्यूम क्या है यहाँ पे, कांस्टेंट है। तो यहाँ पे इसको कह सकते हैं ये हमारा पी वन है और ये मेरा कितना है, पी टू है, ठीक है। प्रेशर इंक्रीज कर रहा है बट लेकिन यहाँ पे जो we one की वैल्यू है वो we to के बराबर है एट अ कांस्टेंट वॉल्यूम, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे हमारा वॉल्यूम क्या है, कांस्टेंट है, तो कहने कांस्टेंट मतलब we one कि, किसके बराबर होगा, we to के बराबर होगा, और यहाँ पे पी वन हमारा इंक्रीज कर रहा है पी टू तक, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ किसकी वर्क डन की, कि यहाँ पे हमारा जो वर्क डन होगा कैसे होगा, ठीक है। अगर मैं बात करूँ किसकी वर्क डन की, तो वर्क डन हमारा क्या होगा, तो वर्क डन हमारा क्या होगा, इंटीग्रल वन से two P into D V, P into D V. We note we have, हमको पता है क्या, हमको ये पता है कि यहाँ पे जो प्रेशर है वो, सॉरी जो वॉल्यूम है कांस्टेंट है, तो we have volume is constant, तो वॉल्यूम जो वी है वो कांस्टेंट, उसकी वैल्यू हो जाएगी जीरो। तो यहाँ पर अगर इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी तो वर्क डन हमारा कितना हो जाएगा स्टूडेंट, जीरो हो जाएगा। वर्क डन कितना हो जाएगा, जीरो। तो for the isochoric process the work done will be zero for a close system, ठीक है। तो क्लोज सिस्टम के लिए हमारा जो वर्क डन होगा वो क्या होगा, जीरो होगा। अब यहाँ पे अगर हमारा W, if W equals to क्या है, जीरो है, तो हमारी जो हीट होगी किसके बराबर हो जाएगी, इंटरनल एनर्जी के बराबर हो जाएगी। किसके बराबर हो जाएगी, इंटरनल एनर्जी के बराबर हो जाएगी। कहने का मतलब कोई सिस्टम है, उस सिस्टम को मैं हीट दे रहा हूं और हीट देने के बाद वो वर्क प्रोड्यूस नहीं कर रहा है, वर्क मेरा जीरो जा रहा है, तो वो सारी जो हीट है वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, इंटरनल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी। किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, इंटरनल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी। तो कोई भी सिस्टम है, अगर सिस्टम हमको वर्क प्रोड्यूस नहीं कर रहा है तो वहां पे जितना भी हम उसको इनपुट दे रहे हैं वो सारा का सारा अपने अंदर स्टोर करके रख लेगा। जब आउटपुट हमारा वर्क मिल ही नहीं रहा है, वो जीरो हो रहा है, तो उसके कहने का मतलब क्या है कि जितना हम उसको हीट देंगे उतना ही उसका इंटरनल एनर्जी बढ़ जाएगी। तो यहाँ पे इस बात करते हैं कि हमारी जो, जो वर्क डन होगा वो जीरो होगा और जो हमारी हीट होगी वो किसके इक्वल होगी, इंटरनल एनर्जी के इक्वल होगी। तो मैं बात करता हूं इंटरनल एनर्जी की एट ए कॉन्स्टेंट वॉल्यूम पर। तो एट ए कांस्टेंट वॉल्यूम पे क्या हो जाएगा, हमारी जो इंटरनल एनर्जी होगी वो हमारी क्या होगी, N C V, N C V del T, N C V del T, ठीक है। तो दिस इज द, और यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जो क्यू है, जो हीट है वो किसके बराबर है, हमारी इंटरनल एनर्जी के बराबर है। तो यहाँ पे हम डेल यू की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, क्यू बराबर लिख सकता हूँ। तो क्यू बराबर N C V del T. तो this is the heat equation of the iso isochoric process, ठीक है। तो आइसोकोरिक प्रोसेस में वर्क डन हमारा क्या होता है, जीरो होता है, और वहां पे जो हीट होगा वो हमारे इंटरनल एनर्जी के इक्वल होगा। ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है, ठीक है स्टूडेंट। इतना हो गया, इतना आप इसको नोट कर सकते हो।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं heat and work transfer for isothermal process, isothermal process, ठीक है, आइसोथर्मल प्रोसेस की बात करते हैं। ठीक है, heat and work transfer for isothermal process. तो आइसोथर्मल प्रोसेस होता क्या है उसके बारे में मैंने आपको बताया था कि आइसोथर्मल प्रोसेस क्या होता है। तो isothermal process are those process when we are applied to heat in a container of a gas at a constant temperature then the pressure and volume will be increase. ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है आइसोथर्मल प्रोसेस में हमारा जो टेम्परेचर होता है स्टूडेंट वो क्या होता है, कांस्टेंट होता है। क्या होता है, कांस्टेंट। जो टेम्परेचर होता है इक्वल्स टू कांस्टेंट होता है। क्या होता है, कांस्टेंट होता है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखने हैं। आपको प्रोसेस मैंने इसलिए बताए थे पहले, ठीक है, जो हमने बताए थे ना, आइसोबारिक में हमारा प्रेशर कांस्टेंट होता है, आइसोकोरिक में हमारा वॉल्यूम कांस्टेंट होता है, आइसोथर्मल में टेम्परेचर कांस्टेंट होता है। तो यहाँ पे आइसोथर्मल प्रोसेस आ रहा है तो मुझको पता है कि वहाँ पे टेम्परेचर क्या होगा, कांस्टेंट होगा। क्या होगा, कांस्टेंट होगा। तो यहाँ पे देखेंगे by first law of the thermodynamic, by first law of thermodynamics, ठीक है, first law of the thermodynamics. तो क्या देखते हैं यहाँ पर स्टूडेंट, क्या देखते हैं कि हमको इक्वेशन क्या होती है first law of the thermodynamics की। इक्वेशन हमारी क्या होती है कि हमारी जो हीट होती है वो internal energy plus work done होता है। ठीक है, तो मैं बात करूं यहाँ पे इंटरनल एनर्जी की, तो इंटरनल एनर्जी हमारी एट द कांस्टेंट टेम्परेचर पर, ठीक है, हमारे एट द कांस्टेंट टेम्परेचर पर जो होगी वो हमारी क्या होगी, तो यहाँ पे हो जाएगी M C V del T, M C V del T. But हमको पता है कि टी इक्वल्स टू क्या है, जीरो है। टी इक्वल्स टू क्या है, जीरो, क्योंकि यहाँ पे टेम्परेचर हमारा क्या है, कांस्टेंट है। तो हमारी जो यहाँ पे यू जो इंटरनल एनर्जी होगी that will be zero, that will be zero. Okay, तो यहाँ पे अगर हमारी इंटरनल एनर्जी जीरो है तो उस कंडीशन में हमारा जो हीट होगी वो क्या होगा, तो जीरो प्लस के वर्क डन। तो कहने के मतलब क्या है, जो हीट होगी वो किसके इक्वल होगी, वर्क डन के बराबर होगी। तो यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि जो हमारा हीट है वो that is equal to the work done, कि अगर कोई सिस्टम हमारा आइसोथर्मल प्रोसेस पे वर्क कर रहा है तो वहां पे हम जितनी हीट उसको अप्लाई कर रहे हैं that will be equal to the work, that will be equal to the वर्क, ठीक है। तो कोई भी सिस्टम है, कोई भी सिस्टम को अगर हम हीट अप्लाई दे रहे हैं, उसको हीट दे रहे हैं, तो वहां पे कोई लॉसेस नहीं होगा और सारी हीट जो होगी वो किस में कन्वर्ट हो जाएगी, हमारी वर्क में कन्वर्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे जो हमारी मशीन होगी, कोई भी सिस्टम होगा, कोई भी मशीन होगी, वो हमारा कैसी होगी, आइडियल कंडीशन पे होगी। कैसी होगी, आइडियल कंडीशन पे होगी, जो क्या कर रहा है, पूरा इंटरनल एनर्जी को वर्क आउट में, वर्क आउटपुट में कन्वर्ट कर रहा है। तो that is at the base of the isothermal process. तो यहाँ पे स्टूडेंट हमको हीट मिल गई, तो हीट जो होगी हमारे वर्क डन के बराबर होगी। हीट कैसी होगी यहाँ पे स्टूडेंट, हमारे वर्क डन के बराबर होगी। अब यहाँ पे वर्क डन निकाल लेते हैं कि वर्क डन हमारा क्या होगा, कि यहाँ पे निकाल लेते हैं वर्क डन। तो इसका मैं आपको वर्क डन निकाल लेते हैं, तो अगले पेज पे देख लेते हैं। यहाँ पे इसको मैं इसका डायग्राम बना देता हूँ एक हमारा, अगर इसका डायग्राम बना लेते हैं पीवी डायग्राम, ठीक है, टीएस डायग्राम बना लेते हैं। चलो, तो टीएस डायग्राम में टेम्परेचर क्या है हमारा, कांस्टेंट है, तो यहाँ पे इसको एक पॉइंट मान लीजिए और यहाँ पे इसको दो पॉइंट मान लीजिए। तो कहने का मतलब क्या है, यहाँ पे जो T1 है वो इक्वल किसके होगा, T2 के इक्वल होगा। और यहाँ पे जो हमारा P1 V1 है वो हमारे वेरी कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, वेरी कर रहे हैं, ठीक है। जैसे हम इसको मतलब एट ए कांस्टेंट टेम्परेचर हमारी एंट्रोपी तो इंक्रीज कर रही है, बट लेकिन टेम्परेचर क्या है, कांस्टेंट है। अब यहाँ पे बात करते हैं किसकी, वर्क डन की, कि हमारा वर्क डन क्या होगा, वर्क डन की बात करते हैं, ठीक है। तो वर्क डन क्या होगा, तो W इक्वल्स टू आप लोग जानते हैं वन से टू P इंटू डी वी, ठीक है। आप लोग जानते हैं कि हमारा जो P होता है वो क्या होता है, P इंटू डी वी होता है, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात क्या करेंगे कि हमारे हम we know that, ठीक है, तो यहाँ पे we know that P V equals to क्या होता है, एन आर टी होता है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूं P की, तो P इक्वल्स टू हमारा जाएगा N R T upon V, N R T upon V. तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसकी वैल्यू हम इसमें पुट करेंगे इक्वेशन में। तो यहाँ पे W इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, वन से टू, ठीक है, वन से two N R T upon V, N R T upon V into D V, ठीक है। तो N R T is the constant value, तो इसको हमने बाहर निकाल लिया, ठीक है, एन आर टी को हमने बाहर निकाल लिया, अंदर क्या बचा, one upon V into D V, one upon D into V V, ठीक है। तो एन आर टी, तो v को ऊपर लेके तो v की पावर माइनस वन हो गया, इंटू क्या हो गया, डी वी हो गया, क्या हो गया स्टूडेंट यहाँ पे, इंटू डी वी हो गया। या हम इसको वन अपॉन वी को ऐसे ही लिखते हैं, वन अपॉन वी, तो यहाँ पे हम हमारी जो इक्वेशन निकल गई वो क्या निकल के आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एन आर टी, तो वन अपॉन वी आपने सुना होगा, वन अपॉन एक्स बराबर क्या होता है, लॉग एक्स, ठीक है, एल एन एक्स, ठीक है। तो आपने इंटीग्रेशन पढ़ा होगा, तो यहाँ पे वन अपॉन वी किस में कन्वर्ट हो जाएगा, हमारा लॉग में कन्वर्ट हो जाएगा, लॉग हमारा हो जाएगा v वन से टू, ठीक है, एल एन वन से टू। तो यहाँ पे जो इक्वेशन निकल के आएगी हमारी, वो हमारी एक इक्वेशन आएगी W बराबर के N R T, N R T L N, L N V two minus के V one, V two minus के वी वन, ठीक है, वी टू माइनस के वी वन। तो ठीक है, तो यहाँ पे हमारी एक इक्वेशन निकल के आएगी, क्या निकल गई, N R, N R T L N V two upon V one. तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो हमारी एन आर टी है, तो एन आर टी आप लोग देख रहे होंगे पी वी है, ठीक है, एन आर टी क्या है हमारा, पी वी है। तो उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, एन आर टी की जगह क्या रख देंगे, यहाँ पे हम अपनी वैल्यू को पुट करेंगे। अपनी वैल्यू को पुट करने, पुट कैसे करेंगे, तो W equals to N R T है, तो एन आर टी की जगह हम क्या रख देंगे, पी वन वी वन रख देंगे, P one V one L N V two upon V one, V two upon V one. अगर मैं बात करूं किसकी, टू की, तो P two V two L N V two upon V one, ठीक है। अगर यहाँ पे मैं बात करता हूं किसकी, हम अपने बात करें प्रेशर की, तो P one V one L N, P one V one L N P one upon P two हो जाएगा, P one upon P two. अब जैसे कि अभी मैं पीछे बताया था कि पीछे मैंने आपको क्या बताया था कि हमारी जो हीट है वो इक्वल है किसके, वर्क के। तो यहाँ पे जो वर्क है वो हमारा इक्वल होगा किसके, हीट के। तो यहाँ पे हमारा ये क्यू प्रोसेस एक से दो भी इक्वल होगा, ये भी हमारा हीट प्रोसेस एक से दो के इक्वल होगा, ये भी हमारा प्रोसेस एक से दो के इक्वल होगा। तो कहने का मतलब क्या है कि जो हमारा आइसोथर्मल प्रोसेस होगा, आइसोथर्मल प्रोसेस में हम वर्क को निकालेंगे तो वहां पे क्या इक्वेशन रखेंगे, ये वाली इक्वेशन को अप्लाई करेंगे, मतलब ये वाला फॉर्मूला रखेंगे। उस कंडीशन में क्या करेंगे, अपने वर्क को फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कि जो हमारा आइसोबारिक, जो आइसोकोरिक प्रोसेस था वहां पे वर्क डन हमारा क्या था, जीरो था। लेकिन हमारा जो आइसोथर्मल प्रोसेस है वहां पे हमारी क्या हीट जो है वो जो इंटरनल, मतलब हमारी जो यहाँ पे इंटरनल एनर्जी थी वो हमारी जीरो थी, सारी जो हीट थी वो किस में कन्वर्ट हो रही थी, वर्क में कन्वर्ट हो रही थी। तो इस तरीके से हम क्या करेंगे, आइसोथर्मल प्रोसेस का वर्क और हीट को डिटरमाइन करेंगे। जैसे कि हमने आपको बता दिया कि हमारी हीट किसके इक्वल आई है, वर्क के इक्वल आई है, और हमने वर्क डन निकाला तो वर्क डन हमारा किसके इक्वल होगा, वर्क इक्वल्स टू हीट के इक्वल होगा। किसके इक्वल होगा, वर्क इक्वल्स टू हीट के इक्वल होगा, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की। नेक्स्ट प्रोसेस क्या है हमारा, बात करते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की, एडियाबैटिक प्रोसेस। तो heat and work, heat and work transfer for adiabatic process, for adiabatic process, ठीक है। Heat and work transfer for adiabatic process. तो एडियाबैटिक प्रोसेस में भी हम इसका एक कर्व देख लेते हैं। कर्व हमारा कैसा होगा, मैं पीवी की बात करता हूँ, पीवी डायग्राम की, ठीक है। तो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक यहाँ पे जा रहा है, इसको वन पॉइंट मान लेते हैं, इसको दो पॉइंट मान लेते हैं, ठीक है। तो एडियाबैटिक प्रोसेस क्या होता है, तो एडियाबैटिक प्रोसेस के बारे में आपको बताता है कि what is the adiabatic process. तो adiabatic process are those process which can not heat transfer from system to the surrounding, where not heat the transfer. कहने का मतलब क्या है, कोई भी मेरी बॉडी है और उस बॉडी के चारों तरफ से हमारी कैसी है, एक हमारी मतलब एक हमारे इंसुलेटेड, यहाँ पे क्या हो रहा है, जो हीट का ट्रांसमिट हो रहा है वो हमारा जीरो हो रहा है। कि एडियाबैटिक जो हमारा सिस्टम होता है वहां पे हीट का ट्रांसमिशन कैसा होता है, जीरो होता है from system to the surrounding, that is called the adiabatic system. तो इसके मैंने इसके बारे में मैंने आपको पहले बता रखा था, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि इसकी जो इक्वेशन होती है, इक्वेशन क्या होती है, मैंने आपको बताई थी कि पी वी की पावर गामा इक्वल्स टू क्या होता है, यहाँ पर हमारा कांस्टेंट होता है। क्या होता है स्टूडेंट, कांस्टेंट होता है कि पीवी की पीवी की पावर गामा इक्वल्स टू क्या होता है, कांस्टेंट होता है। अब यहाँ पे बात करेंगे किसकी, हीट की बात करेंगे कि हमारी जो हीट होगी वो कैसे वर्क करेगी, उसके बारे में क्या करेंगे स्टूडेंट, डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बात करूं यहाँ पे हीट की, तो by the first law of the Thermodynamics आप लिख सकते हैं, ठीक है, by the first law of the Thermodynamics, TD लिख लेता हूं मैं शॉर्ट फॉर्म में, ठीक है, Thermodynamics. तो यहाँ पे क्या होगा, heat equals to internal energy plus के work done. Heat equals to क्या होगा, इंटरनल एनर्जी प्लस के वर्क डन होगा। और we know that by the adiabatic system B, तो यहाँ पे क्या होगा, क्योंकि चूंकि हीट किसके भैया जीरो, मतलब हीट यहाँ पे क्या होगा, will not be transfer from the system to the surrounding, that call heat equal to zero. तो यहाँ पे अगर हमारा हीट इक्वल टू जीरो होगा तो यहाँ पे zero equals to internal energy और वर्क डन, तो वर्क डन हमारा किस में कन्वर्ट हो जाएगा, माइनस के यू, माइनस के इंटरनल एनर्जी में। तो यह हम इसको लिख सकते हैं कि हमारी जो इंटरनल एनर्जी होगी वो किस में होगी, माइनस के वर्क डन होगी। वर्क डन जो होगा वो हमारा इसका इंटरनल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा। किस में कन्वर्ट हो जाएगा, उसका इंटरनल एनर्जी में यहाँ पे क्या हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं किसके, इसके वर्क डन की। वर्क डन के बारे में बात करते हैं, तो यहीं पे मैं इसका वर्क डन के बारे में बात कर लेता हूं कि वर्क डन क्या होगा। तो W बराबर के क्या होता है स्टूडेंट, P इंटू डी वी होता है। क्या होता है, P इंटू डी वी होता है। अब यहां पे बात करते हैं वर्क डन की, तो वर्क डन हमारा क्या होगा, ठीक है। तो यहां पे हमारा क्या होगा, तो मैं बात करता हूं, हम जानते हैं कि डेल यू बराबर क्या होगा, N C heat and work transfer, N C V, ठीक है, एन सी वी और del T, N C V del T, internal energy जो होती है हमारी क्या होती है, N C V del T होती है। तो डेल टी को मैं लिख लेता हूं del U equals to N C V T two minus के T one, T two minus के टी वन होती है, ठीक है, टी टू माइनस के टी वन होती है। और यहाँ पे मैं बात करते हैं किसकी, हमारी सी, सी वी जो होता है वो होता है R upon gamma minus one. This is the value of the adiabatic system. जब हमने एडियाबैटिक पढ़ा था तो उसमें हमारी कांस्टेंट वैल्यू होती है, मतलब आपका मतलब जो हमारा specific heat at a constant volume and the constant pressure, ठीक है, at the constant volume and the constant pressure, वो इसमें आपका डेरिवेशन नहीं है, वो आपने पढ़ा होगा पहले, ठीक है, आपने पढ़ा होगा। तो यहाँ पे क्या होता है आर इक्वल्स टू, जैसे मैंने आपको बताया था कि आर इक्वल्स टू क्या होता है सी पी माइनस के सी वी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है C P and C V, this is the हमारी कांस्टेंट, हमारी स्पेसिफिक क्या होती है, हीट होती है at the constant pressure and the constant volume, ठीक है। तो यहाँ पे इसका एक रिलेशन होता है, तो रिलेशन मैंने यहाँ पे दिख रखा है कि सीवी बराबर क्या है, R upon gamma minus one है, R upon gamma minus one है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि इसके जो वर्क डन होगा, तो वर्क डन आपको पता है कि हमारा किसके बराबर है, इंटरनल एनर्जी के बराबर है। तो हमारा जो वर्क डन होगा वो इंटरनल एनर्जी के बराबर, तो इंटरनल एनर्जी हमारी ये हो गई, तो एन सी वी की जगह मैं क्या रख दूंगा, आर अपॉन गामा माइनस के वन, और ये हो जाएगा टी टू माइनस के टी वन। क्या हो जाएगा स्टूडेंट, टी टू माइनस के टी वन, क्योंकि हमारा जो वर्क डन है वो किसके इक्वल है, हमारा हमारे इंटरनल एनर्जी के बराबर है। तो मैंने यहाँ पे क्या करा, जो वर्क डन है इसको मैंने बराबर रख दिया किसके, इंटरनल एनर्जी के मैंने बराबर रख दिया। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम देखेंगे कि एक बार मैंने क्या करा, एन आर टी टू इसमें मल्टीप्लाई कर दिया, नीचे हो जाएगा गामा माइनस के वन और माइनस के N R T one upon gamma minus के वन, ठीक है, N R T two upon gamma minus के one, N R T one upon gamma minus के वन। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे कि यहाँ पे हम इसको क्या करेंगे, जो हम आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, इसको मैं इधर रफ कर देता हूं, तो यहाँ पे देखेंगे इसको स्टूडेंट कि यहाँ पे देखो N R, N R T, ठीक है, कहने का मतलब क्या है, N R T, P V equals to क्या होता है, एन आर टी होता है, एन आर टी। तो मैं यहाँ पे टू है तो टू की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पे टू की जगह लिख सकता हूँ कि P two into V two, P two into V two upon gamma minus के वन, ठीक है, और यहाँ पे माइनस के, फिर यहाँ पे हो जाएगा P one V one upon gamma minus के वन। तो यहाँ पे जो स्टूडेंट हमारा वर्क डन निकल के आएगा वो क्या निकल के आएगा, P two V two minus के P one V one upon gamma minus के वन। तो this is the equation of the work done, this is the equation of the work done. तो इस तरीके से हमारा यहाँ पे क्या निकल के आएगा, वर्क डन निकल के आएगा। क्या निकल के आएगा स्टूडेंट, वर्क डन निकल के आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे ये हमारा जो वर्क डन निकल के आया है, तो यहाँ पे हमारी जो इंटरनल एनर्जी थी वो किसमें आई थी, माइनस में आई थी, ठीक है। तो यहाँ पे जो सारी वैल्यू है वो किसमें, माइनस में है, किसमें है, माइनस में। तो मैं यहाँ, यहाँ पे ना लगा के मैं यहाँ पे लास्ट में इसकी वैल्यू को माइनस में कर देता हूँ, तो इस इधर से, तो यहाँ पे इसको आप सो, दूसरे से सोल्व आउट कर सकते हो, मतलब माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो कहने का मतलब क्या है, यहाँ पे जो इक्वेशन निकल के आएगी उस इक्वेशन को मैं यहाँ पे लिख सकता, ठीक है, इधर लिख देता हूँ मैं।
तो यहाँ पे जो इक्वेशन निकल के आएगी हमारी अलग, क्योंकि हमारी जो इंटरनल एनर्जी थी वो माइनस में निकल के आई, तो यहाँ पे मैं यहाँ पे लास्ट में माइनस में लगा रहा हूँ, तो माइनस में लगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो माइनस माइनस प्लस होने की वजह से जो डब्ल्यू आएगा वो आएगा पी वन we one, ठीक है, और ये हमारा माइनस माइनस प्लस हो गया, माइनस के हो जाएगा माइनस के P two V two, minus के P two V two upon gamma minus के वन। तो this is the equation of the work done, this is the equation of the work done for the adiabatic process. तो एडियाबैटिक प्रोसेस के लिए हमारा क्या होगा, वर्क डन निकल के आएगा, ठीक है। तो स्टूडेंट इस तरीके से हम क्या करेंगे, जो हमारा यहाँ पे हीट होगा वो तो जीरो होगा, अगर क्वेश्चन में एडियाबैटिक प्रोसेस दे रखा है तो वहां पे हीट क्या होगा, जीरो होगा, और वर्क डन जो होगा वो हमारे इंटरनल एनर्जी के इक्वल होगा, बट लेकिन माइनस में होगा। तो उस तरीके से हमारा यहाँ पे जो वैल्यू फाइंड आउट करी थी हमारे वो आई थी। तो क्या यहाँ पे मैंने माइनस नहीं लगाया था क्योंकि यहाँ पे फिर आपको समझने में दिक्कत हो, तो लास्ट में मैंने यहाँ पे माइनस लगा दिया बाहर से, और यहाँ पे इसको पलट देंगे तो हमारी जो वर्क डन निकल के आएगा वो इस तरीके से यहाँ पे इक्वेशन निकल के आएगी, P one V one minus के P two V two upon gamma minus के वन। ओके स्टूडेंट, चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट देखते हैं हम। नेक्स्ट हमारा प्रोसेस होगा फाइव। नेक्स्ट हमारा प्रोसेस होगा आइसोलेटेड सिस्टम के बारे में कि heat and transfer, heat and work transfer, heat and work transfer for isolated system, for isolated, for isolated process कह सकते हैं, आइसोलेटेड प्रोसेस या आइसोलेटेड सिस्टम, ठीक है। तो स्टूडेंट जैसे कि आप सब लोग जानते हैं आइसोलेटेड सिस्टम के बारे में, मैंने आइसोलेटेड सिस्टम के बारे में आपको बताया था कि isolated system are those system which can not transfer for heat and mass. ऐसे सिस्टम जो ना तो हीट का ट्रांसमिट कर सकते हैं ना ही वर्क का ट्रांसमिट कर सकते हैं। कहने का मतलब क्या है, कोई ऐसा सिस्टम है, कोई ऐसा सिस्टम एक रिजिड सिस्टम है जो ना तो हमारा हीट का ट्रांसमिट कर सकता है और ना ही हमारा वर्क का ट्रांसमिट कर सकता है, that is called the हमारा क्या कहलाएगा, आइसोलेटेड सिस्टम कहलाएगा। स्टूडेंट यहाँ क्या कहलाएगा, आइसोलेटेड सिस्टम कहलाएगा। तो मैं यहाँ पे बात करूं कि हमारा by the first law of the thermodynamic, by the first law of thermodynamics, तो क्या होगा हमारा, जो हमारी हीट होगी वो इक्वल होगी किसके, इंटरनल एनर्जी के और वर्क डन के। चूंकि हम जानते हैं हीट हमारी जीरो है और वर्क डन हमारा जीरो है, तो इंटरनल एनर्जी ऑलवेज हमारी कैसी होगी स्टूडेंट, यहाँ पर जीरो होगी। तो इंटरनल एनर्जी भी हमारी क्या होगी यहाँ पे स्टूडेंट, जीरो होगी। तो यहाँ पे आइसोलेटेड सिस्टम में ना तो हमारा वर्क मतलब वर्क भी जीरो होता है, हमारा इंटरनल मतलब हमारा जो हीट होती है वो भी हमारी क्या होती है, जीरो होती है, ठीक है। तो इस तरीके से हम यहाँ पे क्वेश्चन कर सकते हैं, इसको हमको इतना कर। अब नेक्स्ट प्रोसेस के बारे में पढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रोसेस जो आता है हमारा लास्ट प्रोसेस आता है पॉलीट्रोपिक प्रोसेस। बात करते हैं किसके, पॉलीट्रोपिक प्रोसेस के बारे में, ठीक है। पॉलीट्रोपिक प्रोसेस के बारे में बात करते हैं, ठीक है। तो heat and work transfer, heat and work transfer for polytropic process, polytropic process, ठीक है, पॉलीट्रोपिक प्रोसेस के बारे में बात करते हैं। तो पॉलीट्रोपिक प्रोसेस से ये this the, this is the law of the Thermodynamics, मतलब this is the process of the Thermodynamics. यहाँ पे हमको पता है कि पॉलीट्रोपिक प्रोसेस में हमारा क्या होता है, पीवी की power n equals to constant होता है। पीवी की पावर एन, पीवी की पावर एन इक्वल्स टू क्या होता है स्टूडेंट, यहाँ पे कांस्टेंट होता है। क्या होता है स्टूडेंट, यहाँ पर कांस्टेंट होता है। तो हम यहाँ पे बात करते हैं किसकी, हम यहाँ पे बात करते हैं पॉलीट्रोपिक प्रोसेस की कि पॉलीट्रोपिक प्रोसेस क्या था, कैसा होता है, ठीक है। मान लीजिए हम इसका एक, हम इसका पीवी डायग्राम बना लेते हैं, this is the PV diagram, ठीक है। तो वन से टू हमारा ये फॉलो कर रहा है, वन से टू हमारा क्या कर रहा है, फॉलो कर रहा है, ठीक है। वन से टू क्या कर रहा है स्टूडेंट, यहाँ पे फॉलो कर रहा है। तो यहाँ पे बात करते हैं किसकी, हीट की, कि हीट हमारी कैसे होगी, मतलब यहाँ पे जो हीट निकल के आएगी वो हमारी क्या होगी, ओके। तो बात करते हैं कि इसकी पहले वर्क डन की। चलो वर्क डन की बात कर लें तो वर्क डन हमारा क्या होगा, तो यहाँ पे हम जानते हैं पी वी की पावर एन इक्वल्स टू क्या है, कांस्टेंट है, और जो वर्क डन होता है वो क्या होता है, पी इंटू डी वी होता है। वन से टू हो जाएगा, वन से टू हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या होगा कि अगर मैं बात करूँ किसकी, पी की, तो यहाँ पे जो पी होगा वो किसके इक्वल हो जाएगा, सी अपॉन we की पावर एन के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पे इसकी वैल्यू को पुट करूंगा वन से टू, तो पी बराबर हो जाएगा सी अपॉन we की power n into D V, ठीक है। सी मेरा कांस्टेंट तो बाहर चला जाएगा, ये सी मेरा कांस्टेंट है बाहर चला जाएगा, अंदर क्या बचेगा, v की पावर n, वन अपॉन v की power n into D V बचा, v की power one upon n into D V बचा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, इसको ऊपर ले जाऊंगा, इसको मैं ऊपर ले जाऊंगा तो W इक्वल्स टू, देखो सी, सी क्या है, पी वी, पी वी, ठीक है, सी क्या है हमारा, पी वी है, सी क्या है स्टूडेंट यहाँ पर, पी वी है, तो मैं इसको लिख सकता हूँ P V, P one V one की पावर एन, ठीक है, पी वन वी वन की पावर एन। और यहाँ पे हम इसको सोल्व करेंगे तो v हमारा क्या चलेगा, v की पावर माइनस के n ऊपर हो जाएगा इंटू डी वी, और इसका जो हम इसको इंटीग्रेट करेंगे, इंटीग्रेट करने पे अभी तो इंटीग्रेट नहीं होगा इसका, तो यहाँ पे इसका इंटीग्रेशन होगा वन से टू we की पावर माइनस के एन और इंटू डी वी। इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो इंटीग्रेशन करने से यहाँ पे हमारी जो वैल्यू निकल के आएगी वो हमारी वैल्यू निकल के, जो यहाँ पे इसकी जो वैल्यू निकल के आएगी वो हमारी क्या निकल के आएगी कि एक बार तो हम क्या करेंगे we to की पावर एन माइनस के वन हो जाएगा और एक हमारा क्या हो जाएगा माइनस के we one की पावर माइनस के एन माइनस के वन, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है, यहाँ पे जो हमारी इक्वेशन निकल के आएगी वो हमारी कौन सी इक्वेशन निकल के आएगी, यहाँ पे अगर हम बात करेंगे इक्वेशन की तो वो निकल के आएगी P two V two, P two V two minus के पी वन माइनस के P one V one upon N minus के one, P one V one minus के एन। कहने मतलब इसको सोल्व करेंगे तो सोल्व कैसे करेंगे, तो एन मतलब वी की पावर एन माइनस के एन है तो माइनस के एन प्लस के वन हो जाएगा, प्लस के वन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, फिर इसका जो कांस्टेंट होगा मतलब इसका जो इंटीग्रेशन होगा वो नीचे हमारा क्या हो जाएगा, एन माइनस के मतलब माइनस के एन प्लस के वन वो इसके नीचे आएगा। यहाँ पे प्लस माइनस करके जो वैल्यू निकल के आएगी वो हमारी ये निकल के आएगी, ठीक है। इसको मैंने यहाँ पे इसको रख दिया है। तो कहने का मतलब क्या है, ये हमारा वर्क डन निकल गया है, इसको मैंने मान लिया equation number first. Polytropic process के लिए हम क्या निकालेंगे, वर्क डन निकालेंगे। इसको इंटीग्रेशन आप सोल्व आउट कर सकते हो इजीली से, ठीक है। यहाँ पे हम इसके जो इक्वेशन निकल गई वो इक्वेशन हमारी, हमारी जो वर्क डन निकल के आया है और वर्क डन की जो वैल्यू निकल गई हमारी P two V two minus के पी वन वी वन, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी जो वैल्यू निकल गई P two V two minus के पी वन वी वन, ये हमारी वैल्यू निकल गई वन माइनस के एन आएगी, ठीक है। ये आएगी वन माइनस के एन, इसको सोल्व करोगे, ठीक है, P one V one minus के पी टू वी टू, तो ये हमारे हो जाएगा एन माइनस के वन, ठीक है। क्या हो जाएगा, एन माइनस के वन। भाई पी वन वी वन को इधर लेके आना और पी टू वी टू को इधर लेके आना, तो ये हो जाएगा एन माइनस के माइनस से माइनस कट जाएगा, तो हमारी इक्वेशन एक निकल के आएगी, ठीक है। हमारे यहाँ पे इक्वेशन निकल के आई, तो मैं चलो लिख देता हूँ उसको भी। तो यहाँ पे हम, हम क्या करेंगे, पी वन, तो डब्ल्यू इक्वल्स टू क्या होगा, P one V one minus के पी टू वी टू, इनके साइन चेंज करते तो नीचे वाले का भी साइन चेंज हो जाएगा, तो एन माइनस के वन। तो this is the equation of work done for the polytropic process, this is the equation for work done of the polytropic process, क्या है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे क्या करेंगे, वर्क डन निकालेंगे, वर्क डन निकाल दिया, ठीक है। अब, अब बात करेंगे हीट के बारे में कि हीट हमारी कैसे निकलेगी। तो बात करेंगे हीट के बारे में, तो by the first law of the thermodynamics, by the first law of thermodynamics, by the first law of the thermodynamics क्या जानते हैं कि हमारी जो हीट है वो इक्वल है किसके, हमारी जो हीट है वो इक्वल है इंटरनल एनर्जी और वर्क डन के, ठीक है। अब बात करते हैं मैं इंटरनल, इंटरनल एनर्जी की, तो इंटरनल एनर्जी हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगी student, M C V, M C V T two minus के T one, T two minus के T one, M C V T two minus के टी वन हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे जो प्रोसेस होगा हमारा किसका, वर्क डन का, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि इसमें हीट की वैल्यू और वर्क डन की वैल्यू को पुट कर देंगे। तो कहने का मतलब जो क्यू होगा, क्यू इक्वल्स टू हमारी क्या ये एम, इसको एन लिख सकते हो, एम लिख सकते हो, जो तुम्हारी मर्जी, M C V T two minus के टी वन, ठीक है, प्लस वर्क डन की जो वैल्यू निकल के आई है वो क्या निकल के आई है, P one V one minus के P two V two upon N minus के वन, ठीक है। तो यहाँ पे इसकी वैल्यू को क्या करेंगे, यहाँ पे पुट करेंगे, तो P one V one minus के P two V two upon N minus के वन, ठीक है। ये वैल्यू, दोनों वैल्यू हमारे पीछे से निकल के आई है और इनको यहाँ पे क्या करते हैं, हमने पुट कर दिया है, हमने क्या कर दिया यहाँ पे स्टूडेंट, पुट कर दिया है, ठीक है।
ठीक है। तो अब बात करते हैं, जैसे कि अभी मैंने पीछे बताया था, पीछे क्या बताया था मैंने कि हमारी जो वैल्यू होती है आर बराबर क्या होता है, C V upon gamma minus के वन, तो यहाँ पे एन माइनस के वन, ठीक है। तो सी वी अपॉन क्या होता है, गामा माइनस के वन होता है। आर बराबर के क्या होता है, C V upon gamma minus के वन होता है, ठीक है। C V upon gamma minus के वन होता है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, इसकी वैल्यू को पुट कर देंगे, इसकी वैल्यू को यहाँ पे पुट करेंगे तो क्यू इक्वल्स टू हमारी इक्वेशन आएगी एम एम सी वी, तो आर बराबर के क्या होता है, C V upon gamma minus one होता है, ठीक है। आर बराबर क्या होता है हमारा, C V upon gamma minus के वन होता है। तो यहाँ पे हमारा सॉरी सी वी बराबर के R upon gamma minus one होता है, ये उल्टा हो गया। तो यहाँ पे हमारा जो सी वी होता है वो इक्वल होता है आर अपॉन गामा माइनस के वन। तो यहाँ पे सी वी की जगह हम क्या रखेंगे, आर सी वी की जगह ये वाली वैल्यू को पुट करेंगे, तो सी वी की जगह ये वाली वैल्यू पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, आर अपॉन गामा माइनस के वन, ठीक है, टी टू माइनस के T one plus P one V one minus के P two V two upon N minus के वन, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके से हमारी क्या निकल के आएगी, एक इक्वेशन निकल के आएगी। स्टूडेंट क्या निकल के आएगी, यहाँ पर हमारी इक्वेशन निकल के आएगी। अब आगे देखते हैं आगे क्या करना है। अब आगे क्या होगा, M M R T two minus T one है, तो आइडियल इक्वेशन क्या होती है, पी वी बराबर के क्या होती है, एम आर टी होती है, एम आर टी होती है। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, जो हीट होगी वो मेरी किसके इक्वल हो जाएगी, यहाँ पर ये हो जाएगी T two minus T one है, तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा कि पी वन माइनस के पी टू, तो P one V one, P one V one minus के P two V two upon gamma minus के वन, ठीक है। तो पी वी बराबर क्या है हमारा, एम आर टी है, पी वी बराबर क्या है हमारा, एम आर टी है। तो यहाँ पे जो इक्वेशन हमारी हो जाएगी क्या हो जाएगी, पी तो T two minus T one है, sorry T two minus T one है, तो क्या हो जाएगा P two V two minus P one V one upon N minus sorry gamma minus के वन, गामा माइनस के वन, और यहाँ पे प्लस के क्या है हमारा P one V one, P one V one minus के P two V two upon ये हो जाएगा एन माइनस के वन। तो ये गामा है, ये मेरा क्या है, एन है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, अगर मैं इस इक्वेशन को पलटता हूं, इस इक्वेशन को क्या करता हूं स्टूडेंट, पलटते हैं, तो पलटने से हमारी जो इक्वेशन की जो वैल्यू निकल के आएगी वो क्या निकल के आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं, पहले मैंने इसको रख लिया, तो P one V one minus के P two V two upon N minus के वन, ठीक है, माइन प्लस के हो जाएगा ये। अब मैंने क्या करा है, ये जो पी वन वी वन है इसको पलट लिया, तो पी यहाँ पे हो जाएगा P one V one minus के P two V two, P two V two upon ये हो जाएगा गामा माइनस के वन। अब मैंने यहाँ पे क्या करा, P one V one P two V two, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है, यहाँ पे इसको क्या करेंगे हम, एक जगह से यहाँ पे इसको मैंने कॉमन ले लिया, एक जगह से मैंने यहाँ पे क्या कर लिया, इसको कॉमन ले लिया, क्योंकि यहाँ पे P one V one minus के P two V two, P one V one minus के पी टू वी टू, तो इसको मैंने बाहर ले लिया, तो P one V one minus के पी टू वी टू मैंने बाहर ले लिया। अब अंदर मेरा क्या बचेगा, यहाँ पे वन बचेगा, तो one upon N minus one हो जाएगा, माइनस के वन अपॉन गामा माइनस के वन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इसको P one V one minus के P two V two ठीक है। इसको मैंने क्या करा, नीचे एलसीएम ले लिया, तो एलसीएम लेने के बाद क्या बचेगा यहाँ पर, ये हो जाएगा एन माइनस के वन और गामा माइनस के वन, इधर चला जाए तो गामा माइनस के वन और माइनस के एन प्लस के वन, ये हो जाएगा ना, ये हो जाएगा गामा माइनस वन माइनस के एन और प्लस के वन, तो इससे कैंसिल हो जाएगा, माइनस वन से प्लस वन कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या बचेगा, केवल गामा माइनस के एन बचेगा, क्या बचेगा, गामा माइनस के एन बचेगा, ठीक है। चलो आगे कर लेते हैं इसको। तो हमारी जो इक्वेशन आई P one V one minus के P two V two, P one V one minus के पी टू वी टू यही थी, और यहाँ पे हमारा क्या था, गामा माइनस के एन अपॉन गामा माइनस के N upon N minus one gamma minus one, N minus one N minus one और गामा माइनस के वन। ये इक्वेशन हमारी क्या है यहाँ पे, इस तरीके से हमारी क्या <clears throat> निकल के आई, हमारी इक्वेशन निकल के आई, ठीक है। यहाँ हमारी क्या निकल के आई स्टूडेंट, इक्वेशन निकल के आई, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या जानते हैं, अब अगर मैं क्या करूं यहाँ पे W जो है वो क्या है, P one V one minus के P two V two upon, इसके नीचे मैंने क्या ले लिया, एन माइनस वन ले लिया, तो यहाँ पे जो वैल्यू है गामा माइनस के एन अपॉन गामा माइनस के वन, ठीक है। तो इसको जानते हो ये क्या है equation, P one V one minus के P two V two upon N minus one, तो ये हमारे, सॉरी हमारे क्या निकल रही थी, हीट निकल रही थी, सॉरी हीट निकल रही थी, तो ये क्या होगा हमारा हीट होगा, ठीक है। तो ये क्या थी हमारी हीट थी, तो हीट इक्वल्स टू ये वाली जो वैल्यू आपको ध्यान आ रहा है क्या निकाला था हमने, हमारा क्या निकाला था, वर्क डन, ये रहा P one V one minus के P two V two upon N minus one, ठीक है। तो ये हमारा किसके होगा, वर्क डन के बराबर हो गया, और यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, गामा माइनस के एन अपॉन गामा माइनस के वन। तो हीट जो होगी वो हमारे इसके इक्वल होगी, किसके, पॉलीट्रोपिक के। तो वेयर जहाँ पे हमारा जो क्यू होगा वो पॉली, पॉली के लिए इक्वल होगा हमारा किसके, gamma minus N upon, sorry gamma minus N upon gamma minus के वन, और वर्क डन किसके होगा, पॉली के बराबर होगा। तो this is the equation of the heat, this is the equation of the heat of the polytropic process, this is the equation of the heat for the polytropic process. तो कहने का मतलब क्या है, अगर हीट को निकालना है तो हीट को निकालने के वर्क डन की वैल्यू रखनी है और यहाँ पे गामा और एन की वैल्यू रखनी है, यहाँ पे आपको पुट करना है, ठीक है। तो इस तरीके से क्या निकालेंगे आप अपनी हीट को निकाल सकते हैं। सो स्टूडेंट आज की क्लास में हमने डिस्कस किया कि हम हीट एंड वर्क को कैसे हम ट्रांसमिट कर सकते हैं, ठीक है, ट्रांसमिट कर सकते हैं वेरियस प्रोसेस के थ्रू, मतलब आइसोथर्मल के थ्रू, आइसो प्रोसेस के, मतलब आइसोबारिक, आइसोकोरिक, एडियाबैटिक और पॉलीट्रॉपिक, आइसोलेटेड, ये सारे क्या है प्रोसेस के थ्रू हम क्या करते हैं अपनी हीट एंड वर्क को ट्रांसमिट करते हैं। वहां से हमको क्या निकाला, हीट की वैल्यू निकाली और वर्क की वैल्यू निकाली, जो हम क्या करेंगे उनको न्यूमेरिकल्स में, सॉरी इनको न्यूमेरिकल्स में हम यूज करेंगे, क्वेश्चंस में यूज करेंगे। सो स्टूडेंट आज की क्लास को हम यहीं पर एंड करते हैं और कल पढ़ेंगे इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, न्यूमेरिकल्स के बारे में, उनकी स्टडी करेंगे, ठीक है। तो स्टूडेंट आज की क्लास को हम यहीं पे एंड करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Okay, thank you, all the best.